नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूं आपके साथ आरजे अंजू। धर्म गंगा में आज एक छोटा सा दृष्टांत सुनाते हैं। Kyun Mata Parwati ne char Brahm Putron को ही Mahadev Shiv को दान में दे दिया था? ये कहानी शिव पुराण की एक कथा की है कि माता पार्वती ने ऐसा क्यों किया। जब कैलाश पर्वत में कार्तिकेय का जन्म हुआ तो माता पार्वती एवं भगवान शिव ने अपने इस पुत्र के छह रूपों के पालन पोषण के लिए उन्हें कृतिकाओं यानी कि सप्त ऋषि की पत्नियों को सौंप दिया। Mahadev Shiv के कार्तिकेय को कृतिकाओं को सौंपने का एक और कारण ये भी था कि कृतिकाओं की देखरेख में कार्तिकेय उन ज्ञान को ग्रहण कर लेंगे जो उन्हें देवताओं के सेनापति बनने के समय मदद करेगी तथा वह दुष्ट तारकासुर का वध कर कर देवताओं को उसके अत्याचार से मुक्ति दिलाएंगे। तारकासुर एक शक्तिशाली दैत्य जिसे ब्रह्मा जी का वरदान प्राप्त था तथा वह केवल भगवान शिव के पुत्र के हाथों ही मारा जा सकता था। जब कार्तिकेय बड़े हुए तो उन्होंने तारकासुर का वध किया तथा इसके बाद उन्हें दूसरे राज्य उसकी सुरक्षा के लिए भेज दिया गया। अतः इस प्रकार माता पार्वती अपने पुत्र कार्तिकेय के साथ ज्यादा समय व्यतीत नहीं कर पाई। माता पार्वती की एक पुत्री भी थी जिनका नाम अशोक सुंदरी था। अशोक सुंदरी भी बाल्यावस्था में ही ध्यान योग से प्रेरित होकर कैलाश पर्वत से दूर किसी अन्य स्थान में तपस्या के लिए चली गई, क्योंकि भगवान शिव भी अपना अधिकतर समय ध्यान में व्यतीत करते थे। अतः माता पार्वती अकेले परेशानपन से परेशान होकर अपनी माता मैनावती के पास इस समस्या का उपाय पूछने गई। देवी पार्वती की माता इस समय समस्या की गहराई में जाते हुए बोली कि असली समस्या तो तुम्हारे पति Mahadev Shiv हैं। यदि वह तपस्या के स्थान पर अपने परिवार को समय दें तो यह समस्या उत्पन्न ही नहीं होगी। उसी समय नारद मुनि वहां प्रकट हुए तथा जब देवी पार्वती के माता ने नारद मुनि के सामने समस्या रखी तो नारद मुनि बोले कि यही समस्या एक बार देवराज इंद्र की पत्नी इंद्राणी के साथ भी उत्पन्न हुई थी, परंतु उन्होंने इस समय समस्या से मुक्ति प्राप्त करने के लिए देवराज इंद्र को मुझे दान कर दिया। क्योंकि देवराज इंद्र मेरे लिए किसी भी तरह से उपयोगी नहीं थे, इसलिए मैंने उन्हें वापस इंद्राणी को सौंप दिया। तब से देवराज इंद्र अपना अधिकतर समय अपने घर में व्यतीत करते हैं तथा इंद्राणी को भी उनकी समस्या से मुक्ति मिल गई। जब मैनावती एवं देवी पार्वती ने नारद जी की ये बात सुनी तो उन्होंने विचार किया कि क्यों न वह भी Mahadev Shiv को दान कर दे। तब देवी पार्वती ने नारद मुनि जी से पूछा कि आखिर उन्हें Mahadev Shiv को किसे दान करना चाहिए। तब नारद मुनि ने उपाय सुझाते हुए कहा Mata Parvati से बोले कि आप महादेव शिव को ब्रह्मा जी के चार पुत्र सनक, सनातन, सनंदन और संत कुमार को दान कर दो, यह उत्तम रहेगा। नारद मुनि की आज्ञा से माता पार्वती ने महादेव शिव को ब्रह्मा जी के चार पुत्रों को दान कर दिया। माता पार्वती सोच रही थी कि जब कुछ दिनों बाद चारों ब्रह्मपुत्र महादेव शिव को उनके लिए अनुपयोगी समझेंगे तो वे वापस माता पार्वती को महादेव को सौंप देंगे, परंतु ऐसा नहीं हुआ। हुआ ये कि उन चारों पुत्र ब्रह्मों ने अपने दिव्य विवेक से भगवान भोलेनाथ को अपना सेवक बना लिया। इस पर करुणामय माता पार्वती अब और दुखी हो गई तथा उधर महादेव शिव की अनुपस्थिति में पूरी सृष्टि का संचालन भी अस्त व्यस्त होने लगा। तब सभी देवता माता पार्वती के साथ मिलकर उन चारों ब्रह्मपुत्रों के पास पहुंचे तथा सृष्टि के सुचारू रूप से संचालन के लिए भगवान शिव को वापस देने की प्रार्थना करने लगे। माता पार्वती ने उन ब्रह्मपुत्रों को समझाया कि अगर भगवान शिव पुनः सृष्टि के संचालन में सहयोग नहीं देते तो पूरी सृष्टि प्रलयमय हो जाएगी। इस प्रकार उन्हें तर्क सम्मत समझाने पर चारों ब्रह्मपुत्रों ने महादेव शिव को।